खास करके हमारे को कमजोर समझ रही है अगर कोई वेक्ति अहंकार से हमारे को कुछलने की कोशिस करता है तो उसका मुँ तोड़ जवाब देने का भी हमारे पास एक बार और एक बार मुझे याद है जब मैं विद्यारती था तो लौ में पढ़ता था तो उसी वक्त ये पाकिस्तान का युद्ध हो रहा था तब लाल बात्दूर शास्त्री जी ने एक बात कही थी हमें कमजोर मत समझो हमारे पास वो शक्ति है इट का जवाब पत्थर से देंगे तो हम हमको अगर कोई करता है सत्य बोलने से रोक सकता है प्रमानिकता से चलने के लिए हमको कोई आड़ा आता है और देश को बचाने के लिए आजादी को बचाने के लिए डेमाकरसी को बचाने के लिए समिदान को बचाने के लिए freedom of speech और expression को बचाने के लिए जो कुछ भी कुर्बानी देना है हम देते रहेंगे लड़ते रहेंगे उसकी रक्षा करेंगे